Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो यहाँ पे हम अपनी vision IAS PT 365 जो कि environment की थी उसे कंटिन्यू करते हुए आज आपके लिए इसका part 8 प्रेजेंट करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। शुरुआत करेंगे इसके पहले टॉपिक से जो कहता है स्टॉकहोम कन्वेंशन के बारे में। जानते हैं कि ये न्यूज़ में क्यों रहा। देखिए, कैबिनेट ने क्या करा, रेटिफाई कर दिया है बैन करीब 7 तरह के परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स पे जिन्हें लिस्ट करा गया था स्टॉकहोम कन्वेंशन के अंदर। रेटिफाई का मतलब होता है बच्चों अप्रूव कर दिया है, ठीक है। तो बैन लगा दिया है यहाँ पे कुछ 7 परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स पे जिनको लिस्ट करा गया था स्टॉकहोम कन्वेंशन के अंदर। साथ में कैबिनेट ने यहाँ पे डेलीगेट करी है अपनी पावर्स कुछ रेटिफाई करने के लिए केमिकल्स को अंडर द स्टॉकहोम कन्वेंशन। किनको दी है? Union ministries of external affairs, साथ में environment, forest and climate change को भी। तो अब जानते हैं कि ये कौन से 7 बैंड परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स हैं। एक है इसमें क्लोरडीकोन, दूसरा है हेक्साब्रोमोबाइफिनाइल, तीसरा है इसमें हेक्साब्रोमोडी फिनाइल लेदर एंड हेप्टाब्रोमोडी फिनाइल लेदर, मतलब कमर्शियल ऑक्टा बी डी ई। उसके बाद है इसमें टेट्राब्रोमोडी फिनाइल लेदर एंड पेंटाब्रोमोडी फिनाइल लेदर, ये कमर्शियल पेंटा बी ई डी ई है। उसके बाद पेंटाक्लोरोबेंजीन, फिर आता है हेक्सा ब्लोरो सॉरी हेक्सा ब्रोमो साइक्लोडोकेन, मैं सॉरी बहुत ही लंबा नाम है, अगर प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी सी गड़बड़ हुई हो। और लास्ट में आता है हेक्साक्लोरोब्यूटाडीन। तो इन 7 तरह के पीओपीस पे बैन लगा दिया गया है। आइए जानते हैं कुछ खबर के बारे में और बातें। देखिए, जो अप्रूवल दिया है, रेटिफाई, रेटिफिकेशन दिया है, जो रेटिफिकेशन प्रोसेस है वो इंडिया को यहाँ पे इनेबल करेगा कि आप एक्सेस पा सकते हैं ग्लोबल environment फैसिलिटी के फाइनेंशियल रिसोर्सेज का in updating national implementation plan. फिर समझिए, रेटिफिकेशन प्रोसेस यहाँ पे इनेबल करेगा इंडिया को to access global environment facility financial resources in updating national implementation plan. अब देखिए, national implementation plan is to meet the country's obligation under the Stockholm convention. ये जो नेशनल इम्प्लीमेंटेशन प्लान है ये इसलिए है कि कंट्री की जो जिम्मेदारी बनती है, जो ऑब्लिगेशंस हैं स्टॉकहोम कन्वेंशन के अंदर, उसे कंट्री पूरी कर सके। तो इतनी बात समझ में आई, इस रेटिफिकेशन को इंडिया को क्या फ़ायदा हुआ। तो अब मुद्दा आता है मेन कि स्टॉकहोम कन्वेंशन क्या है, ये समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
देखिए स्टॉकहोम कन्वेंशन ये पूरे वर्ल्ड की मतलब एक ग्लोबल ट्रीटी है जो प्रोटेक्ट करती है ह्यूमन की हेल्थ को और environment को परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स से। ये लीगली बाइंडिंग है और इंडिया ने इसको रेटिफाई करा था 2006 में। इसमें देखिए मिनिस्ट्री ऑफ environment ने नोटिफाई करे थे रेगुलेशन ऑफ पीओपी रूल्स 2018 को, किसके under? Under the environment protection act 1986 के अंदर। और जो ये परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स की बात कर रहे हैं ना, ये मालूम है क्या होते हैं? ये ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो कि environment में आपको देखने को मिलेंगे और ये environment में बहुत लंबे वक्त तक रह सकते हैं। ए-, एक बायो एक्यूमुलेट कर सकते हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स में, एडवर्सली जो है बुरी तरह से ह्यूमन की हेल्थ को या environment को अफेक्ट कर सकते हैं। और इनकी जो प्रॉपर्टी होती है ना, ये लॉन्ग रेंज environment ट्रांसपोर्ट, मतलब अगर बहुत दूर दराज तक ये चले भी जाएंगे environment में, फैल सकते हैं, दूर दूर तक चले जाएंगे, तो ये होते हैं। और यहाँ पे अगर आप भाई बहुत देर तक रहे इस परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स पीओपीज के जो एक्सपोजर है, इसकी वजह से मालूम है कैंसर हो सकते हैं इंसान को, सेंट्रल और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में डैमेज हो सकता है, इम्यून सिस्टम को डैमेज कर देगा, डिजीज ले आएगा, रिप्रोडक्टिव डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, बच्चों का डेवलपमेंट यहाँ पे दिक्कत दे सकता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होते हैं, समझे। अब देखिए कुछ आपको बताना चाहेंगे ऑर्गेनोक्लोरीन्स के बारे में, कुछ आपको बाद में बताना चाहूँगी। देखिए ये ऑर्गेनोक्लोरीन्स क्या होता है भाई, स्पेलिंग एक बार देख लीजिए यहाँ पे, organo C H L O R I N E S. तो ऑर्गेनोक्लोरीन्स अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स के, मतलब रिपोर्ट्स के हिसाब से ऑर्गेनोक्लोरीन्स ये seem to be the reason, यही एक वजह देखने को मिलती है जो मिस्ट्री डिजीज होते हैं, जिनकी वजह से करीब 450 पेशेंट्स जो है वो इम्पैक्ट हुआ है in which, uh, in with, uh, seizures, nausea, dizziness और हेडेक देखने को उनके अंदर मिली है, है ना। मतलब अजीब सा लगेगा उनको, डिजीनेस सी रहेगी उनके अंदर, सर वगैरह देखने को मिलेगा। मिस्ट्री डिजीज ये देखने को मिला है और इसका वजह पता चली है कि ऑर्गेनोक्लोरीन्स है। तो ऑर्गेनोक्लोरीन्स क्या है? तो ये ग्रुप ऑफ क्लोरिनेटेड कंपाउंड है। ये क्या है? एक क्लोरिनेटेड कंपाउंड का ग्रुप है जो आपका परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट के ही क्लास से बिलोंग करता है और ये रिलेटिवली काफ़ी सस्ते होते हैं, मतलब relatively cheaper as a result widely use है। पेस्टिसाइड काफ़ी सस्ते पड़ते हैं, इसलिए इनको एशिया के अंदर पेस्टिसाइड के यूज़ पे, मतलब अगर हम कहें 40% जो सारी पेस्टिसाइड का है उसमें ये आपको देखने को मिल जाएंगे कि सस्ते पड़ते हैं। इसमें क्या होता है ना, एडवर्स इफेक्ट ये आपको, अ, जो है कर सकते हैं सेंट्रल और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में काफ़ी आपको दिक्कतें दे सकते हैं, एडवर्स इफेक्ट आपको, अ, देखने को इसके अंदर मिल सकते हैं इनकी वजह से। तो ये कुछ हमने बात करी इस पूरे टॉपिक के बारे में। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। टॉपिक बोलता है इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स के बारे में। देखिए न्यूज़ के बारे में पहले जान लेते हैं। इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स को रिसेंटली रिलीज करा गया है येल यूनिवर्सिटी के द्वारा। कौन सी यूनिवर्सिटी है भैया? येल यूनिवर्सिटी है। इतनी बात समझ में आ गई। तो अब कुछ बात जानेंगे इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स के बारे में, ईपीआई के बारे में कुछ बात जानते हैं। देखिए कि बाइनियल इंडेक्स है, मतलब दो सालों में एक बार निकलता है। अच्छा, बाई एनुअल और बाइनियल का मतलब जानते हैं क्या होता है? बाई एनुअल का मतलब होता है जब एक सालों में कोई, एक साल में कोई चीज़ दो बार निकले, और बाय, अ, बाइनियल का मतलब होता है जब दो सालों में कोई चीज़ एक बार निकले। तो ये बाइनियल इंडेक्स है जो यहाँ पे 180 कंट्रीज़ को रैंक करता है करीब 32 परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स के बेसिस पे और 11 कैटेगरीज में, जिसमें सारा का सारा इन्वायरमेंटल हेल्थ और इकोसिस्टम विटैलिटी सब कुछ आता है। अब देखिए, जो इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स रैंक करता है, मैंने आपको बताया कि इस, इन सारी कंट्रीज़ को जो करता है 180 कंट्रीज़ को करता है इन्वायरमेंटल हेल्थ और इकोसिस्टम विटैलिटी में। तो, और मैंने बताया कि 32 परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स के बेसिस पे करता है, करीब 11 कैटेगरीज में करता है। और 11 कैटेगरीज कौन कौन सी है मालूम? एक है आपकी एयर क्वालिटी की, दूसरी है आपकी सैनिटेशन एंड ड्रिंकिंग वाटर, तीसरी है हैवी मेटल्स, चौथी है वेस्ट मैनेजमेंट, पांचवी है बायोडाइवर्सिटी एंड हैबिटेट, छठी है इकोसिस्टम सर्विसेज, सातवीं है फिशरीज, आठवीं है क्लाइमेट चेंज, फिर आती है पोल्यूशन एमिशंस और फिर आती है वाटर रिसोर्सेज और आखिरी में एग्रीकल्चर। तो ये कुछ 11 कैटेगरीज हैं। और जो ओवरऑल ईपीआई की रैंकिंग है ये हमें दिखाएगी कि कौन सी कंट्री बेस्ट, सबसे अच्छे तरीके से यहाँ पे इन्वायरमेंटल चैलेंज को अपने एड्रेस करती है। और जो हर एक भाई हर एक देश कोई ना कोई इन्वायरमेंटल चैलेंज फेस करता है, तो सब कौन सी कंट्री ऐसी है जो अच्छे तरीके से अपने सारे इन्वायरमेंटल चैलेंज को फेस कर रही है। समझ आ गई ये इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स क्या है, जैसा नाम वैसा काम। आखिरी में कुछ की फाइंडिंग्स की बात करें तो इंडिया की रैंक आई है 168, मतलब आप समझ रहे हो हमारी रैंक 2018 में 177 थी, खैर उससे सही है 168 रैंक आई है out of 180 countries in the twelfth edition. जो 12वां एडिशन आया है इस इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स का, उसमें हमारी रैंक कितनी हो गई, 168 हो गई। इंडिया का जो स्कोर है below the regional average score है सारे ही पाँचों पैरामीटर्स में जो कि इन्वायरमेंटल हेल्थ से रिलेटेड है। समझ रहे हो रैंक ही कितनी ख़राब है। सारे जो साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं अफगानिस्तान को छोड़ के, ये इंडिया से सबसे ज़्यादा आगे चल रहे हैं, मतलब इंडिया से आगे चल रहे हैं सारे साउथ एशियन कंट्रीज़। तो आप समझ लीजिए हम आप ही काम नहीं कर रहे हैं, बाकी सरकार पे क्या थोपें। तो इंडेक्स के हिसाब से इंडिया को रीडबल करना पड़ेगा अपना नेशनल सस्टेनेबिलिटी एफर्ट्स को, मतलब सारे कदम जो सारे फ्रंट पे, जैसे कि एयर के फ्रंट पे, वाटर क्वालिटी के को लेके, बायोडाइवर्सिटी को लेके, क्लाइमेट चेंज को लेके, हर एक फील्ड में हमें अपने आप को दुगना दुगना काम करना पड़ेगा, तब हम कुछ अच्छा कर पाएंगे। समझ रहे हैं? तो बाकी चीज़ों से छोड़िए, इन चीज़ों पे ध्यान दीजिए, ज़िंदगी इसी पे अटकी हुई है। ख़त्म होता है ये पार्ट यहीं पे, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए if you like the video please like the video, share it with your friends, subscribe your and your channel sirf IAS. If you want to follow me on any social media platform, link is in the description. Along with this, if you want to watch these videos on Facebook, just like the page sirf IAS, and also you can join my membership and enjoy the various perks. Thank you so much for discussion. Have a wonderful day. Take care.